हमारे इतिहास के पन्नों में कितने ही सामराज्यों के उत्थान और पतन की घटनाएं तथा वीर गाथाएं अंकित हैं जिनके साक्षी रहे हैं अतीत के दस्तावेज ये दुर्ग, महल, समाधियां, छत्रियां अपने अवशेशों में अतीत को संजोए हुए कौन थे वे लोग? कैसा था उस समय का जीवन? यह जानने के लिए आई ये पल्टें अतीत के पन्नों को पंद्रवी शताब्दी का समय भारत में अनेक छोटे बड़े राज्ये थे उन में से एक था मेवाड मेवाड जो उस समय राजपूताना के एक प्रमुख राज्ये के रूप में उभरा था यह वह काल था जब भारत में मुगलों का शासन बढ़ता चला जा रहा था अनेक राज्ये मुगलों की अधिनता स्विकार कर चुके थे इधर उत्तर भारत में राजपूत एक प्रमुख शक्ती थे मेवाड पर सिसोदिया वंश के राजपूतों का शासन था जिनका मुगलों के साथ बराबर विरूद बना रहता था मेवाड के इतिहास के पन्नों को पल्टें तो एक प्रमुख शूर वीर का नाम उभरता है यह नाम है महराना प्रताप का महराना प्रताप शौर के प्रतीक मात्र भूमी पर मर मिटने वाले स्वतंत्रता के पुजारी वीर प्रताप की शौरे गाथाउं से अरावली की घाटी आज भी गूज रही है शिर दे ना दे धरा आबड़ पनरी जीवाद ना शिर दे ना दे धरा आज सोही राण परताप भूमहारा मेवाडी शिरिदार नीला तोडारा अश्वार राणा सुने तो जाए जेरे मारा मेवाडी शिरिदार नीला तोडारा अश्वार राणा सुने तो जाए जेरे मेवाडी राणा सुने तो जाए जेरे मारा मेवाडी शिरिदार नीला तोडारा मेवाड के दो प्रमुक किले हैं कुम्भलगर और चितोडगर पंद्रवी और सोलवी शताबदी में मेवाड के राणा कुम्भा और राणा सांगा ने मेवाड की कीर्टी को शिखर तक पहुँचाया उन्ही के वन्षज महराणा प्रताप का जन्म 9 मई 1540 को कुम्भलगर के किले में हुआ यही इसी स्थान पर कुम्भलगर के ततकालीन महराणा उदय सिंग और महराणी जैवन्ती वाई का पुत्र प्रताप मेवाड का उत्तरा धिकारी प्रजा का दुलारा भीलों की देख रेक में पला बड़ा जिसे प्यार से वे कूका कहते थे मेवाड का भावी महराणा वनवासियों के साथ बेहत प्रसंद रहता देश प्रेम की ज्वाला उसके रदय में सदा प्रज्वलित रहती जो उसे अपने पूर्वजों से विरासत में मिली थी मेवाड सदा से ही मुगलों की आँख की किरकरी रहा और युद्ध पोते रहा मेवाड का राजनीतिक महत्व तो था ही साथ ही वह गंगा भूमी के व्यापार मार्ग को पश्चमी तट से जोड़ता था अतह मेवाड को अपने अधीन करना मुगल शासकों के लिए जरूरी हो गया था मध्यकालीन भारत का इतिहास देखें तो पाएंगे कि उस काल में महत्वा कांक्शी मुगल समराट अकबर का सामराज्य लगभग पूरे भारत में छा चुका था अनेक राजपूस सरदार यहां तक के राणा प्रताप के कुछ परिजन भी अकबर की अधीनता स्वीकार कर चुके थे और परिणाम स्वरूप उन्हें मिले थे उची ओहदे उची पद्वियां और जागीरें पर राणा प्रताप अकबर जैसे महा पराकरमी समराट के सामने नहीं जुके कहा जाता है कि 28 फर्वरी सन 1572 को होली के दिन प्रताप का गोगुंदा के किले में राज्या भिशेख हुआ जब प्रताप का राज्या भिशेख हुआ तब उन्हें न कोई राजधानी मिली न साधनों का जरिया वे बहुत कम साधनों से ही मुगल समराट से जूजते रहे प्रताप ने हर संकट को चुनौती समझा और इस से उनके संकल्प और अधिक मजबूत होते गए अकबर ने राणा प्रताप को यह समझाने के लिए के वहें उनकी अधिनता स्विकार कर ले अनेक दूत भेजे पर राणा स्वाभी मानी थे देश भक थे वे नहीं माने उनका राजसी वैभव छूट गया किन्तु कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी राणा प्रताप ने अकबर की अधिनता को स्विकार नहीं किया जैसी उनकी पैनी तलवार थी वैसा ही चौकन्ना था राणा प्रताप का प्रिये घुडा चे तक यदि मेवार की भोगोलिक स्थिति को देखें तो पाएंगे कि इसका अधिकांश भाग पत्रीला और पहाड़ी है आजपास जंगल है और जन जातियों की बस्तियां है राणा प्रताप ने जन जातियों के रण बाकुरों को अपने साथ लिया और युद्ध की तैयारियां करते रहे अठारा जून सन 1576 इस्वी को अकबर की सेना और महराना प्रताप के बीच इतिहास प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्धुकुआ एक ओर राजा मान सिंग के नित्रत में अकबर की विशाल सेना थी कहा जाता है इस सेना में 10,000 घुड सवार थे और हजारों बैदल सिपाही थे दूसरी ओर राणा प्रताप की सेना में केवल 3,000 घुड सवार और मुठी भर सैनिक थे मगर ये सैनिक मात्र भूमी पर मर मिटने वाले रण बाकुरे थे राणा रण के मिटने यूम्ही थे कि बाण हां लाण सेना एकां का राण एक एक लाण यही वे विश्व प्रसिद्ध हल्दी गाटी है जहां से होकर प्रताप की सेनाओं ने इस गाटी को पार करके उस पार खमनोर के समीब खड़ी मुगल सेनाओं से संगर्ष किया था इस घाटी की विशेषता ये है कि इस घाटी के जो मिट्टी है उसका रंग पीलापन लिये हुए इसलिए हल्दी के समान रंग वाली मिट्टी का होने के कारण इसको हल्दी घाटी कहा जाता है ये बहुती तंग दर्रा है जिसमें से होकर परताप की सेनाओं ने आगे बढ़ करके मुगलों की सेनाओं का विरूत किया था ये रक्त तलाई है रक्ततलाई का अर्थ है कि जहां पर खोन की तलाई भर गए थी खोन का तुलाब बन गया था आपको विदित है कि इस ओर हल्दी गाटी है हल्दी गाटी का जो मुह है वो लगबग यहां से डेड़ किलो मिटर दूर है इसी तरफ बाई और मुगलों की सेनाओं का पड़ाव था ये जिस ओर आप अभी ये बंबूल के पेड़ है ने इन पेड़ों के पीछे उस जमाने में केवल सीधा मिदान था और उस मिदान की जो सीमा है वो आगे बंशनेदी से मिलती है जो मुगलों की सेनाये थी वो उस बंशनेदी के किनारे से इस प्रदेश से इस भाग से बढ़ती बढ़ती इस स्थान तक आई थी मुगलों की सेनाएं हल्दी गाटी के मुँ तक पहुची थी प्रताप की सेनाओं ने उनको खदेड़ते खदेड़ते लगवग देड़ किलोमेटर तक यहां ले आए यही वैस्थान है जहां पर मुगल सेना के सेनापती मान सिंग के हाती पर प्रताप ने अपने घोड़े पर चलांग लगाई थी और यही वैस्थान है जहां पर चेट तक का पिछला पेर हाती की सून में बंडी तलवार के कारण कट गया था यही वैस्थान है जहाँ पर हकीम खांसूर ने प्रताब को सला दी थी कि वो पीछे लोड जाए क्योंकि उसके प्राण संकट में थे यही वैस्थान है जहाँ पर इसके साथ चलने वाले वीरों ने अपना बलिदान दिया था जालामान ने अपने सर पर चत्र रखकर के यह कहना प्रारम किया कि महाराना परताब मैं हूँ और इस प्रकार भेंकर अंतिम युद्ध की उपरनिती है वो यहाँ पर खून की सरीता के रूप में हुई थी यहाँ पर एक वीर विशेश का भी मैं नाम लेना चाहूंगा वीर वर पूंजा जिसके साथी लोग इन पहाड़ियों के अंदर पीछे की और की पहाड़ियों के अंदर थे उन्होंने पीछे से पत्थर बरसाने प्रारम किये थे और यहाँ पर एक वीर जो की इस और इस चत्री की तरफ में इशारा कर रहा हूँ यह राम सिंग तमर की है जो ग्वालेर का महराजा था और वो भी इस लड़ाई में अपने पुत्रों के साथ मोजूद था यहाँ पर अब लड़ता हुआ महरा गया और यह वह मध्य स्थल था जहाँ पर भहिंकर युद्ध हुआ यहाँ पर लाशे पढ़ गई और चारों और से घमासान होने लगा हल्दी घाटी का युद्ध एक दिन में ही समाप्त हो गया राणा प्रताप के हाद से गोगुंदा का किला और कुम्भल गड निकल गया पर्ष जीवन भर चलता रहा पराजित हो जाने पर भी अरावली की घाटी गुझ उठी प्रताप की कीरती और पराक्रम की गाथा से प्रताप की यशोगाथा मेवार तक ही सीमित नहीं रही बल्कि समूचे देश में फैल गई हल दी घाटी रंगी खुन सुनालो बहियो जाए हल दी घाटी रंगी खुन सुनालो बहियो जाए चमकी मेवाडी तलवार बैग्या खुनारा पर नाल राणा सुन ताजा जोजे सुन ताजा जोजे मेवाडी राणा सुन ताजा जोजे मेवाडी शिरदार नील भोडारा असवार राणा सुन ताजा जोजे राणा ने जंगल में शरण ली हल्दी घाटी युद्ध के पश्चात राणा प्रताप के सामने समस्या थी के राजधानी कहां ले जाएं उदैपूर से 16 किलो मीटर दूर एक स्थान था चावंड चावंड एक ऐसा स्थान था जहां पहुँचने के लिए लंबा पहाडी रास्ता पार करना पड़ता था यहां पानी की भी सुविधा थी यहीं उन्होंने अपनी नई राजधानी बनाई और शासन व्यवस्था मजबूत की राणा प्रताप ने भामा शाह और भील सरदारों के साथ मिलकर धन और जनशक्ति संगठित की राणा प्रताप ने छापा मार युद्ध जारी रखा सन 1589 के बाद राणा पर मुगलों का दबाव कुछ कम हुआ क्योंकि अकबर का ध्यान अब पूर्वी भारत के विद्रोह और उत्तर पश्चमी सीमावर्ती गतिविधियों पर था राणा ने अवसर का लाब उठा कर चितोड और मांडल गड़ को छोड़ अपने राज्ये का एक प्रमुख हिस्सा वापस हासिल कर लिया और मेवाड फिर से स्वतंत्र हो गया ऐसा माना जाता है कि मेवाड के सिंग राणा प्रताप शेर का शिकार करते हुए गहरी चोट खा कर घायल हो गये और 19 जन्वरी सन 1597 को चावंड में ही महराणा प्रताप ने अपना शरीर त्याग दिया महराणा प्रताप ने ऐसे उची आदर्शों को स्थापित किया जो देश और काल की सीमा से परे मात्र भूमी प्रेम और स्वाभीमान को नरंतर प्रेड़ना देता रहा है और देता रहेगा माई एडा पूत जन जेडा राण परताप अकबर शूत ओज के धैं जान शिरान शाब ओ महारा मेवाडी सिरदार लिल भोडे राशवार राणा सुनता जाए जोजे मारा मेवाडी सिरदार निल भोडे राशवार राणा सुनता जाए जोजे सुनता जा जोजी मेवाडी राणा